आप सबको मेरे यूट्यूब चानल पर तो आज में लेकर आए हूँ एक विडिया सा और हेल्दी वाला रिसिपी तो चलिए स्टाट करते ही इस से बिनाने के लिए तो टडाई रित्या है, ओइल आड़ करना है, ओइल गरम होते ही उस पर हम एक चमच ड्राई आड़ कर लेंगे और साथी साथ दो बिड़े साइज की प्याज हमें आड़ करना है प्याज सॉफ्ट होने के बाद हम एक मसाला रिडी करेंगे इसके लिए हमें चाहिए नारियल, हरी मिर्च, लसून और हल्दी पौडर और जीरा इस सारे चीज़ों को डालकर अच्चे से ग्राइन करके लेना है तो देखे हमारे प्याज जो है अच्चे से सॉफ्ट हो चुका है अभी हम इस प्राइट किया है हल्दी पौडर अप्ता चमच और स्वादा नुसन नमक अगर आपके पास करी लिउस है तो करी लिउस भी आट कीजिएगा और इसमें जाएगा बेडिया सा हमारा मश्रूम तो यह जो मश्रूम है बहुत ही हल्दी रहता है हेल्द के लिए क्रश करके रिकता नारियल उसे भी आट कर लेंगे तो अर्दा कप नारियल लिया था और दो मैंने बेड़े साइस की हरी मिर्च लिये थे और हमें चाहिए जीरा एक चमर और हल्दी पौडर और लेसून दो तीन कलिया चाहिए और डाल कर अच्छे से क्रश करना है और इस इसे पक जाए इसमें पानी डालने के कोई जरूत नहीं है इस मश्रूम से निकलेंगे पानी उससे कुक हो जाते हैं हमारी मश्रूम तो देखिए बहुत बेडिया सा एक कलर पूड रेसिपी हाँ पर रिडी हो रहा है तो अभी हम इसे कुला रेकेंगे कुला चोड़कर इस देना फ्रेंस बहुत ही टेस्टी है बच्चे को बेड़े को बहुत ही पसंद आने वाले हैं और लंज के टाइम डिनर के टाइम आप इसे सर्व कर सकते हैं यह जो सवत की जो स्टाइल में मैंने रेसिपी शेयर किया है उमीद करती हूँ आप भी इसे ट्राइ कीजिए और इसका टेस्ट कैसा है मुझे बताना तो फिर आती हूँ नएने रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई थैंक यू में बताना प्रियू आती है भी तो बाई आती है तो यूँ आती है कर दो कर दो